मस्कर दोस्तों मैं आपका दोस्ता हाजीर हूँ फिर से एक नई और महत्वण जानकारे के साथ ये जो आप देख रहे हैं वीडियो में ये कुपी का पोजाएब दोस्तों रोज मरा की जिंगी में नचाने कितने ही पेड़ पोदों को हम देखते हैं हमारे आसपास में होते हैं या हमारे आंगन में भी लगा होता है या गमले में भी लगाया होता है या खेत खली हानों में हम इसे देखते हैं लेकिन इसकी जानकारेन होने की गारण इसके फायदी हम नहीं ले सकते इन जड़ी बुठियों में ऐसे तत्व पाये जाते है जो हमारे सरज में जिन तत्व की कमी होती है इसको लेने से उन तत्व की पूर्ती हो जाती है और हमारा सरज निरोगी बन जाता है इन में से कहें पेड़ पोधे ऐसे भी होते है जिनका रस निकाल कर तोचा पर लगाने से तोचा के विकारों का भी समन होता है इस पोधे में भी ऐसे ही गुण मौजू थे जो दाद, खाज, खुजली और पंगल इंफेक्शन को दूर करने में सक्सम होता है देख लिजे इस प्रकार का होता है कुपी का पोधा ये पोधा डाई से 3 फीट तक उचा होता है और शिदा बढ़ता है इसमें से कई साखाय भी निकलती है इसके पतर अंडाकार होते है और किनारियों पर दंतुर होते है इस पोधे पर हरे रंके या कुछ पीले रंके पुस्पलगते हैं जो मंजरियों में होते है ये पोधा वर्षा रुतु में उत्पन होता है और लगबग पूरे भारत वर्ष में आपको ये आसानी से देखने को मिल जाता है खेत, खलिहान, खाली पड़ी, जमीन, चड़त के किनारों पर और नदियों के किनारों पर भी ये आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा दोस्तों नमी वाले स्थान पर तो ये पोधा पूरे वर्स भर आपको देखने को मिल जाएगा गर्मियों के मौसम में ये पोधा सुख जाता है और वर्षारुतों में फिर से उत्पन होता है इस पोधे को संसुरुत में हरित मंजरी और अरिष्ट मंजरी से पहचान मिली है इस पोधे का हिंदी नाम है कुप्पी और खोकला मराठे में कोखली, कुप्पी और खाजोटी कहे दे है इस पोधे का अंगरीज नाम है इंडियन एकलिपा और विग्यनिक नाम है एकलिपा इंडिका देश के अलग-अलग भासाओं में और खेत्रों में इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है दोस्तो ये कुपी का पोधा आउसदी गुणों से भरपूर होता है ये दाद खाज खुजली जैसे तोचाविकारों को नश्ट करने की एक कारगर जड़ी बुटी है सालों से इसका उप्योग तोचारों को दूर करने के लिए किया जाता है दोस्तो इस चड़ी बुटी का प्रयोग करने से दाद जल्दी ही खत्म हो जाते है इसी कारण गुजराती में इसे दाद रो भी कहते है दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करे बिल आइकन दबाए और ओल नोटिफिकिशन पर क्लिक करे जिससे हमारी हर नी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे इस पौधे में एक जमतकारे गुण होता है बिच्चु के जहर को खत्म करने का बिच्चु के दंसके स्थान पर तुरंत इस पौधे के पत्तियों और डंठल का ताजारस निकाल कर लगाने से बिच्चु का जहर खत्म होता है और दर्द भी दूर होता है इसी कारण गुजरात के काठिया और क्षेतर में इसे वेंसी काटो भी कहते है इस पौधे का गुणधर्म रेचिक होता है ये कप को दूर करता है फेपड़े में जमा हुए कप को ये बाहर निकाल देता है इसके पत्र एंटि बैक्टिरियल होते है ये पौधा क्रुमिक न होता है याने पेट में होने वाली क्रुमिक को ये दूर करता है इसके लिए इ साप करे और इसका काढ़ा बनाए काढ़ा चाय की तरह बनाया जाता है इसमें लगबग 400 मिलिलिटर पानी में इस पोधे को पकाना होता है मोटा मोटा कुटकर और इसके साथ थोड़ी सी लसुन मिलाए दिमी आज पर पकाए और जब 100 मिलिलिटर मातर सेश रही तब ठंडा हो होने के बाद चान कर दिन में दो बार खाली पेट ही 15 से 20 मिल की मातरा में पिलाए दो से दिन दिनों के प्रयोक से ही पेट की क्रूमी नश्ट होती है छोटे बच्चों के लिए इसका ताज्या रस एक चमच की मातरा में थोड़ी लसुन के साथ पिलाए खासी दमा और स्व पोधे का काढ़ा बना कर या चाय की तरह पिने से आराम होता है अगर इता जान मिले तो इस पोधे को साव में सुखा कर पावडर बना कर आप इसका सिवन कर सकते हैं दोस्तों आपको बता दे कि कभी भी किसी भी प्रकार की जड़ी बुटियों का आपको पावडर बनाना ह तो इसे कभी भी दूप में न सुखाए, साव में ही सुखाए, क्योंकि दूप में सुखाने से इसके गुन नश्ट हो जाते हैं, साव में सुखाने से इसके पूरे गुन उसमें मौजुद ही रहते हैं, साव में सुख जाने के बाद इस पोधे को कुट कर पाउडर जैसा बन चाय की तरह और आधा से इस रह जाने के पाद ठंडा होकर चानकर पी जाए इसके तिन से चार दिनों के प्रयोक से ही दमा खांसी और स्वास नश्ट होते हैं अगर फेपड़े में कप जम गया होगा तो ये भी बहारन निकल जाएगा बहुत आसानी से दोस्तों दमा और खां में अगर कप जम गया हो तो इसकी ताजी पत्यों का रस एक चमच की मातरा में निकाल कर पिला दे इससे बहुत चल्द ही आराम होता है दोस्तों पेट साप करने के लिए इसकी जड़ बहतरिन अवसदी ही ये रेचक होने से इसका काढ़ा बना कर पीते रहने से पेट साप ह हो जाता है अगर कान में दर्द हो रहा हो या किसी भी प्रकार की समिश्या हो तो इस पहुदे का ताजा रस निकाल कर दो से तीन बुंदे कान में टपकाए चल्दे से आराम हो जाएगा इसकी ताजी पत्यों का रस निकाल कर तील के तेल के साथ या नारियल तेल के साथ मिल कर तेल सिद्ध कर ले इस तेल को तोचा पर लगाने से ताद खाज खुजली जैसे तोचा विकार नश्ट होते हैं इसके अलावा इसकी ताजी पत्यों का रस तील के तेल के साथ गर्म करके लगाने से मालिस करने से जोड़ों का दर्द मिठता है अगर किसी को जहर ले किड़ ने काट लिया हो तो तुरंत इसकी पत्यों को मचल कर उस्तान पर लगाए बहुत जल्दी ही जहर का प्रबाव कात्म होता है।